हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम डोरी लूप्स के साथ नेक का बेहद खूबसूरत और एकदम नया डिज़ाइन बनाएँगे, जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। तो चलिए हम आज के इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी कुर्ती वाले सेम फैब्रिक की ये एक पट्टी कट की है। ये लगभग सवा दो इंच चौड़ी रखी है मैंने, ये देखिए, और लंबाई में ये लगभग साढ़े पंद्रह इंच है। और इसकी उल्टी साइड पे ना इस तरीके से मैंने पेपर पेस्टिंग लगा ली है। और इस पे ना मैंने ये दो सीधे सीधे मार्क किए हैं, दोनों तरफ से आधे आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए। ऐसा ही मार्क मैंने एक नीचे की तरफ भी किया है। तो अब हमें ना इस पट्टी पे फैब्रिक ट्रायंगल का डिज़ाइन रेडी करना है। तो चलिए पहले फैब्रिक ट्रायंगल रेडी कर लेते हैं। तो ट्रायंगल्स बनाने के लिए ना हम अपनी सेम कुर्ती वाले फैब्रिक से ये छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे, लगभग दो इंच चौड़े और दो इंच ही लंबे। इसे ना हमने पहले इस तरीके से ऐसे फोल्ड करना है, उसके बाद ऐसे ऐसे फोल्ड करके ना हमने इसको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है, फिर ये ऐसे ही रहेंगे, खुलेंगे नहीं। अब हमने ना इसे इस तरीके से ऐसे एक फोल्ड करके ना हमें यहाँ पे अपनी पट्टी पे इसे स्टिच करना है। ऊपर से लगभग दो इंच छोड़ के रखेंगे ट्रायंगल्स को, इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे ना ठीक अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे जो ट्रायंगल्स हैं ना हमने बिल्कुल साथ साथ करके रखने हैं, कोई भी गैप हम इनमें नहीं लेंगे। इस तरीके से साथ साथ करके ट्रायंगल्स को रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो नीचे की तरफ हमें ट्रायंगल इस तरीके से रखना है। ऐसे ही हमें ना ट्रायंगल्स को तीनों साइड पे स्टिच कर लेना है। तो ये देखिए ट्रायंगल्स को हमने पट्टी के तीनों साइड पे ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से ना ट्रायंगल्स को बाहर की तरफ निकालते हुए ऐसे यहाँ पे ना एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये पट्टी हमारी ऐसे ट्रायंगल्स के साथ रेडी हो गई है। हमने किनारे की सिलाई भी इस पर लगा ली है। अब हमने ना एक बड़ी पट्टी रेडी करनी है। तो बड़ी पट्टी बनाने के लिए मैंने अपनी सेम कुर्ती वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये लगभग साढ़े चार इंच चौड़ी रखी है मैंने और इस पर भी ना मैंने दोनों तरफ ये सीधे सीधे मार्क कर लिए हैं, दोनों तरफ से आधे आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए। और इसकी उल्टी साइड पे भी ना इस तरीके से मैंने पेपर पेस्टिंग लगा ली है। और इसकी जो लंबाई है ना वो लगभग मैंने सोलह इंच रखी है, वो जैसे पंद्रह इंच थी ना, ये सोलह इंच है। तो इस पट्टी पे हमें डोरी लूप का डिज़ाइन रेडी करना है। तो उसके लिए डोरी को मैंने पहले से तैयार करके रखा है। अब हम इससे लगभग ढाई ढाई इंच के छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे।
तो सारी डोरी से हमने ऐसे पीसेस कट कर लिए हैं। अब हम एक डोरी लेंगे और उसका ना ऐसे एक खुला सा लूप बना के अपनी पट्टी के ऊपर स्टिच करेंगे। इस तरीके से रखेंगे पट्टी के ऊपर ऊपर से लगभग दो इंच छोड़ के। पट्टी के ऊपर ऐसे रखेंगे लूप को और यहाँ पे ना अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर सिलाई लगा देंगे। अब जो अगला लूप है ना वो हमें इसी के बीच में से शुरू करना है। इस तरीके से अगली डोरी लेंगे और इसके सेंटर से ना ऐसे रखते हुए लूप बनाते हुए स्टिच कर लेंगे। अगला लूप इसके बीच में से। बस ऐसे ही हमें एक लूप के बीच में से ही दूसरा लूप रखते हुए ना स्टिच कर लेना है। बस ऐसे ही हम सारे लूप्स को ना अपनी पट्टी के ऊपर स्टिच कर लेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें पट्टी की तीनों साइड्स पे डोरी लूप स्टिच कर लेने हैं। तो ये देखिए पट्टी की तीनों साइड पे ना हमने ऐसे अपने सारे डोरी लूप स्टिच कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, डोरी लूप्स को ना इस तरीके से बाहर की तरफ़ निकालते हुए ना यहाँ पे एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे भी हमने किनारे की सिलाई लगा ली है और ये डोरी लूप्स वाली पट्टी भी हमारी इस तरीके से रेडी हो गई है। अब हमने इसके बीच में ना ट्रायंगल्स वाली पट्टी स्टिच करनी है। तो लूप्स वाली पट्टी के बीच में ना हम ट्रायंगल्स वाली पट्टी को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे ना यही वाली किनारे की सिलाई के ऊपर हमने सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पे आप ये ध्यान में रखें, ये जो पट्टी है ना आपकी बिल्कुल सेंटर में आनी चाहिए लूप्स वाली पट्टी के। तो ऐसे हमने ट्रेंगल्स वाली पट्टी को ना किनारी की सिलाई के साथ लूप्स वाली पट्टी के ऊपर स्टिच कर लिया है और देखिए कितना खूबसूरत पैटर्न हमारा ये लग रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो ट्रायंगल्स है ना हमने इनको खोल लेना है इस तरीके से। ऐसे इनकी ना एक पंखुड़ी सी बन जाएगी। ऐसे हम सारे ट्रायंगल्स को ना खोल लेंगे। तो ये देखिए सारे ट्रायंगल्स को ना हमने इस तरीके से पीछे की तरफ़ खोल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ये वाले कोने पे ना यहाँ पे एक एक पर्ल स्टिच कर देंगे सुई धागे के साथ। तो पहले हम यहाँ पे एक टांका लगा लेंगे ट्रायंगल के कोने पे और उसी के साथ ना हमने यहाँ पे एक पर्ल स्टिच कर लेना है इस तरीके से। तो ऐसे ही आगे के आगे ना हमें सारी पंखुड़ियों के ऊपर पर्ल स्टिच कर लेने हैं।
तो ये देखिए, सारे ट्रायंगल्स के कोने पे ना हमने इस तरीके से पर्ल स्टिच कर लिए हैं और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये नेक का पैटर्न। तो अब हम इसे ना अपनी कुर्ती के ऊपर स्टिच करेंगे। तो ये मेरी ग्लेस कॉटन की कुर्ती है। कुर्ती को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और इसके ना बिल्कुल सेंटर में रखेंगे अपने इस पैटर्न को ऊपर से लगभग दो इंच छोड़ के ऐसे रखेंगे और यहाँ पे ना सेंटर में एक रफ स्टिच करेंगे। उसके बाद यही वाली किनारे की सिलाई के ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए, ये पैटर्न को ना हमने ऐसे अपनी कुर्ती पे स्टिच कर लिया है और देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो अब आप अपने अकॉर्डिंग इस पर कोई भी नेक रेडी कर सकते हो। तो मैं अभी आपको अपना नेक रेडी करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, मैंने इसके ऊपर शॉर्ट राउंड नेक कट के साथ रेडी किया है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये नेक डिज़ाइन अब लग रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो बीच वाली पट्टी है ना हमारी, इसके ऊपर ना हमने वाइट कलर के पर्ल ना पेस्ट कर लेने हैं फैब्रिक ग्लू के साथ। तो मैं ये वाले पर्ल यहाँ पे पेस्ट कर रही हूँ। ये फैब्रिक ग्लू धोने से भी नहीं उतरती, आप बिना टेंशन के इसके साथ पर्ल पेस्ट कर सकते हो। तो अभी मैं आपको सारे पर्ल पेस्ट करके और अपनी पूरी कुर्ती रेडी करके दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद हमारा एक खूबसूरत नेक डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला नेक डिज़ाइन अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरे।